बचपन में मेरी माँ को मैंने रेडियो सुनते हुए देखा था। वो रेडियो सुनती थी जिस पर हवा महल कार्यक्रम आता था। उस समय मुझे भी जिज्ञासा होती थी कि रेडियो कैसे बजता है, उसमें कुछ गाने वाले बोलने वाले बैठे रहते क्या? तो मेरी माँ ने मेरे को बताया कि ऐसा नहीं है, कहीं दूर वो लोग बोलते हैं और हम वहाँ सुनते हैं। तब मेरे दिमाग में ये आया कि मुझे भी रेडियो में जाना है, Akashwani में बोलना है। और बोलने के बाद मैं ये सोच रहा था कि मेरी माँ मेरी आवाज़ सुने। उस समय हवा महल और बिनाका गीतमाला का प्रोग्राम मुझे बहुत पसंद था। मेरी माँ गुज़र गई, लेकिन मेरा सपना मेरे दिल में ज़िंदा था कि मुझे Akashwani पर जाकर बोलना है। जैसा कहा जाता है कि आप सोचते हैं तो प्रकृति भी आपके साथ में ये काम करना शुरू कर देती जिसको आप चाहते हो। मैं अपने लक्ष्य के पीछे रहा और मुझे ऐसा लगा कि मुझे हर दम यही सोचना कि मेरी आवाज़ अच्छी हो और मैं Akashwani पर प्रोग्राम दूं और श्रोता मुझे सुने। मैं जहाँ ऑफिस में काम करता था उस ऑफिस की खिड़की खिड़की से Akashwani का बोर्ड और गेट दिखाई देता था। तो मैं कहता था कि आ, लोगों को बोलता था कि मैं एक दिन यहाँ पर जाऊँगा और बनूँगा। तो लोग हंसते थे, हैं। तब मुझे पता चला कि लोग जब हंसते हैं तो आपका देश ऊंचा होता है। ऊंचा उद्देश्य है तो लोग हंसते हैं। लोग मिलते थे और मैं Akashwani के ऑडिशन देने पहुंचा तो मुझे फेल कर दिया गया। मैं बड़ा उदास हो गया, क्या हुआ, मेरी आवाज़ ख़राब हो गई और मेरे उच्चारण में कोई गलती हो, क्या है। तो मैं आ, अधिकारी से मिलने पूछा कि आ, क्या बताए, क्या बात हो गई कि मेरे आ, को फेल कर दिया। तो उन्होंने कहा कि आपको उर्दू बोलना नहीं आता है।
मैंने कहा ये कैसे बोलते हैं? तो उन्होंने कहा कि आप गम नहीं बोल पाते हैं, आप बम गम बोलते हैं, ज़िंदगी में नहीं बोल जाते हैं, आप ज़िंदगी नहीं बोल पाते हैं। मैंने कहा ठीक है। मैं गया और मैंने तीन सौ रुपये की एक किताब खरीदी उर्दू की और मैंने उर्दू सीखा, नुक्ता कहाँ लगता है ये सब मैंने सीखने के बाद फिर ऑडिशन दिया। ऑडिशन देने के बाद, ऑडिशन देने जब मैं पहुंचा तो मुझे सिर्फ एक लाइन पढ़ाई और कहा आप जा सकते हो। मैं फिर निराश हो गया कि मुझे लगता कि अभी भी मेरे को फेल कर दिया। रिज़ल्ट आया तो मैं पास, मैं खुश हुआ और उस व्यक्ति के पास गया जिसने ऑडिशन लिया था। मैंने कहा कि मुझे सिर्फ एक लाइन पढ़ाई और आपने कहा चले जाओ, ऐसा क्यों, जबकि सारे लोगों को पूरे पूरे पेज पढ़ाया गया है। तो उन्होंने कहा कि जब चावल पक जाते हैं तो एक दाना देखा जाता है, और वो दाना हमने देख लिया था। आप परफेक्ट है और अच्छा आपने किया। उसके बाद मेरा आवाज़ का सफ़र शुरू हुआ। मैंने कई रिकॉर्डिंग्स की, प्रसारण के, Akashwani के तमाम कार्यक्रम किए, शासकीय प्रोग्राम मैंने किए, एड फिल्में सब किया। तो जैसा कहा जाता ना कि ऊंचाई पर आदमी जाके नीचे आ जाता है, वैसे मेरे ज़िंदगी में हुआ। एक दिन अचानक मुझे ब्रेन स्ट्रोक हो गया और होने के बाद मेरा हाथ और मेरा मुंह बोलने लायक नहीं रहा, मेरी आवाज़ ही नहीं लग रही थी, ऊ ऐसा। लेकिन मेरे दिमाग में सब कुछ सब कुछ का उच्चारण कैसा है, कैसा क्या बोलना है, सब रिकॉर्ड दे था, लेकिन मैं बोलने में सक्षम नहीं होता। मेरे को मेडिकल जल्दी नहीं बोला और मैं सिर्फ अस्पताल में चार घंटे बाद पहुंचा। मेरा हाथ खराब हो जाता है और मेरी आवाज़ निकलना बंद हो गई थी। हॉस्पिटल में मैं लेटा हुआ था, मेरा साधन सिर्फ मोबाइल था, तो मैंने उस समय एक Video देखा। वो Video ऐसा था कि एक तीन पहिया गाड़ी थी जिसमें एक जुड़े हुए दो लोग थे, बच्चे, एक का मुंह उधर एक का मुंह इधर, और वो गाड़ी चला रहे थे और पेट्रोल भराने आए थे और वो आपस में बात कर रहे थे। तो उन्होंने उन्होंने पेट्रोल भराया और निकल गए। मैंने उस Video के अंश को देखा और सोचा कि ये लोग ऐसे जी सकते हैं, ऐसा कर सकते हैं, तो मैं क्यों नहीं कर सकता है। उस समय मेरे दिमाग में यही आया कि मेरे को, मुझे आवाज़ को फिर से ज़िंदा करना है, बोलना है। वो मैं करने लग गया, प्रैक्टिस करने लग गया, धीरे धीरे मैं रिकॉर्डिंग करी और लक्ष्य पे पीछे रहा था, मैंने पा लिया। लक्ष्य को आप कभी भी ऐसा नहीं है कि छोड़ देना, आप उसके पीछे रहो। अगर आप घासलेट की लाइन में लगोगे तो आपको घासलेट मिलेगा, अगर आप शक्कर की लाइन में लगोगे तो आपको शक्कर मिलेगी। मैं Audio के लाइन में आया तो मुझे Audio मिला, लोगों को बात करने का मौका मिला और आज मैं आपके सामने बात कर रहा हूँ। मैंने अपनी आवाज़ पर शुरू से काम करना शुरू किया और रिकॉर्डिंग की, और आज मैं थोड़ा बहुत तकलीफ़ में बोलता हूँ, लेकिन बोल रहा हूँ और आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी। एक बात और मैं कहना चाहता हूँ कि हर आदमी को ईश्वर ने, खुदा ने एक क्वालिटी ज़रूर दी होती है, चाहे इंसान के रूप में, चाहे अपने गुणों के रूप में। उस क्वालिटी को आपको पहचानना है और उसकी इज्जत करना है और उसको संवारना है, ये आप ध्यान रखें। क्योंकि चार महीने पहले, अटैक आने के चार महीने पहले मुझे लगता था कि मेरी आवाज़ अच्छी नहीं आ रही है। लगा यार कब तक मैं बोलूँ कि Prabhakar more का नमस्कार, मैं बोर हो गया था। मैंने कहा कि मुझे मज़ा नहीं आ रहा है, अपनी आवाज़ ने अच्छी नहीं लग रही है। और ऐसा लगा कि खुदा ने ईश्वर में कहा कि आपको जो मैंने उपहार दिया है उसकी कीमत आप लगा नहीं पा रहे हो, इसलिए मैं उसको अब वापस लेने की कोशिश करके आपको बताता हूँ कि आप क्या है या आपकी आवाज़ क्या है।
उसने मेरी थोड़ी सी आवाज़ ख़राब की। आज मैं अपनी पुरानी आवाज़ सुनता हूँ तो मुझे लगता है कि वाकई ठीक था। इसलिए आपको खुदा ने, भगवान ने जो भी दिया है उसकी कदर करो और अपने लक्ष्य के पीछे रहो, लक्ष्य को नहीं छोड़ना। एक बार गौतम बुद्ध के साथ तीन चार शिष्य जा रहे थे, गांव से गुजर रहे थे। उन्होंने देखा कि एक एक गड्ढे है और वो जा रहे हैं। तो एक शिष्य ने कहा कि गुरुजी ये गड्ढे क्या है, क्या किया यहाँ पर? तो उन्होंने कहा कि ये गड्ढे नहीं है, किसी ने पानी निकालने की कोशिश की, लेकिन उसने क्या किया है, अलग अलग जगह, एक जगह गड्ढा खोदा का पानी नहीं निकला, दूसरे तीसरे चौथे वैसा खोदता गया। लेकिन अगर वो एक ही जगह गड्ढा खोद कर पानी निकालने लगता तो पानी निकल जाता।